नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MedPharma 24x7 में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Reheptin RF mango flavoured suspension के बारे में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Reheptin RF mango flavoured suspension Mankind pharma द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है, जिसकी एक बोतल में 200 ml suspension आता है और जिसकी कीमत है 185 रुपीज़। ये दवा आप अपने किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से परचेस कर सकते हैं। बात करते हैं इसके एक्टिव इंग्रेडिएंट्स यानी सॉल्ट कॉम्पोजिशन के। तो इस दवा में होता है एनर्जी, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स जैसे न्यूट्रिएंट्स, और साथ ही में इसमें होता है L ornithine L aspartate 150 milligram, silymarin 35 milligram और एल ग्लूटाथायोन 10 मिलीग्राम। अब बात करेंगे ये किस किस मेडिकल कंडीशंस में यूज़ किया जाता है। तो ये हमारे ओवरऑल लिवर के हेल्थ को बहुत अच्छे से केयर करता है, यानी ये हमारे अगर लिवर में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम हो गई हो तो वो इसे क्योर करता है। जैसे कि अगर किसी को hepatitis है या फिर liver cirrhosis हो गई हो या फिर जॉन्डिस या फिर किसी प्रकार की लाइक फैटी लिवर, तो कोई भी लिवर से संबंधित प्रॉब्लम हो तो उसमें ये दवा बहुत ही असरदार है। ये लिवर से टॉक्सिन को बाहर निकालता है और उसके ओवरऑल फंक्शन को इम्प्रूव करता है। इसके अलावा अगर किसी के लिवर में इन्फ्लेमेशन हो गया हो तो इन्फ्लेमेशन को भी ये सस्पेंशन रिड्यूस करता है। सो ओवरऑल देखा जाए तो ये हमारे लिवर के हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी दवा है। बात करते हैं इसके Dose के बारे में। तो वैसे तो ये दवा दो चम्मच लेना चाहिए दिन में तीन बार, लेकिन आपके डॉक्टर आपके एज, मेडिकल हिस्ट्री और करंट हेल्थ कंडीशन को देखते हुए आपके लिए करेक्ट Dose और ड्यूरेशन रिकमेंड कर पाएंगे। तो आपके डॉक्टर ने आपको जिस तरह प्रकार से सलाह दिया है इसे यूज़ करने का, आप वही फॉलो करें। बात करेंगे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के। तो ये दवा लेने पर आपको nausea, vomiting, diarrhoea, abdominal pain, loss of appetite या वेट लॉस जैसे साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकता है, जो कि बहुत ही रेयर हैं, उतने होते नहीं हैं। लेकिन अगर आपको लगे कि ये साइड इफ़ेक्ट्स कुछ ज़्यादा हो रहा है तो आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट ज़रूर करें। देखते हैं कुछ इसके प्रिकॉशंस यानी सेफ्टी वार्निंग्स। तो अगर आपको किसी प्रकार के हार्मोनल डिसऑर्डर है या फिर अगर आपको किसी प्रकार के फूड या सब्सटेंस से आप एलर्जिक हैं या फिर आप कोई और मेडिकेशंस ले रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं ताकि वो आपके लिए करेक्ट Dose और ड्यूरेशन रिकमेंड कर पाएँ। ये दवा अगर आप 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए दे रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर को पहले संपर्क ज़रूर करें।
प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स के लिए ये दवा डॉक्टर्स के सलाह के बगैर नहीं दिया जाता, यानी अगर आप प्रेग्नेंट या ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं तो आप अपने डॉक्टर को पहले कंसल्ट करें, उसके बाद ही इस सस्पेंशन का सेवन करें। तो ये था दोस्तों आज reheptin RF suspension के बारे में। इसके रिगार्डिंग आपको और कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे इसके रिगार्डिंग और अधिक से अधिक आपको जानकारी दे पाएँ। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।